हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Bollywood रिपोर्टर और मैं हूं आपके साथ सोनाली। हाजिर हूं Bollywood की अप टू डेट खबरों के साथ फिर एक बार। तो चलिए करते हैं आज के शो की शुरुआत।
Alia Ranbir जल्द ही दो से तीन होने जा रहे हैं। सभी को बेबी कपूर के आने का बेसब्री से इंतजार है। लेकिन क्या आपको पता है कि बेबी कपूर इस दुनिया में आते ही Bollywood के सुपर रिच स्टार किड्स की लिस्ट में शामिल हो जाएगा? जी हाँ, क्योंकि बेबी कपूर को Alia Ranbir के करोड़ों की प्रॉपर्टी जो विरासत में मिलेगी।
इंडस्ट्री के सुपर रिच स्टार किड्स की लिस्ट में होने वाली है नई एंट्री। चांदी की चम्मच हाथों में लेकर जन्म लेगा Alia भट्ट और रणबीर कपूर का बेबी। दुनिया में कदम रखते ही बन जाएगा पाँच सौ करोड़ से ज्यादा की प्रॉपर्टी का मालिक। Baby Kapoor is on the way. Ranbir Kapoor और Alia भट्ट शादी के ढाई महीने बाद ही अपनी लाइफ का न्यू चैप्टर शुरू कर चुके हैं। हाल ही में हस्बैंड वाइफ बने रणबीर और Alia जल्द ही पेरेंट्स बनने वाले हैं। हर तरफ Alia के होने वाले बेबी के चर्चे हो रहे हैं। जहां एक तरफ फैंस ये जानने के लिए बेताब हैं कि Alia और रणबीर कब अपने बेबी को welcome करेंगे, वहीं बेबी कपूर के खबरों में छाने की वजह एक और भी है और वो है प्रॉपर्टी। इंडस्ट्री के सुपर रिच स्टार किड्स में बेबी कपूर की एंट्री होने वाली है। जी हाँ, जन्म लेते ही Alia और रणबीर कपूर का बेबी कहलाएगा उनकी करोड़ों की प्रॉपर्टी का मालिक। जन्म लेते ही बेबी कपूर पाँच सौ करोड़ से ज्यादा की प्रॉपर्टी का मालिक बन जाएगा। तो चलिए आपको बताते हैं Alia और रणबीर कपूर की आलीशान प्रॉपर्टी के बारे में। यूं तो रणबीर और Alia दोनों ही बी टाउन के सुपरस्टार्स हैं और दोनों ही फिल्मों से खूब मोटी कमाई करते हैं। वहीं शादी के बाद इनकी संपत्ति भी डबल हो गई है। रॉकस्टार, बर्फी, संजू जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में सिनेमा को देने वाले रणबीर यूं तो कपूर खानदान के चिराग हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक रणबीर कपूर के पास करीब तीन सौ बाईस करोड़ रुपए की संपत्ति है। अपनी एक फिल्म के लिए ही रणबीर अठारह से बीस करोड़ रुपए की भारी भरकम फीस वसूलते हैं। वहीं ब्रांड एंडोर्समेंट के लिए भी वो करोड़ों में ही फीस चार्ज करते हैं। रणबीर ने कुछ कंपनियों में अपना पैसा भी लगाया हुआ है, जिससे उन्हें मोटा पैसा मिलता है। तभी तो वो लग्जरियस लाइफस्टाइल जीना पसंद करते हैं। रणबीर कपूर मुंबई में एक आलीशान घर में रहते हैं। कृष्णा राज बंगले से निकलने के बाद रणबीर ने अपने लिए बांद्रा के पाली हिल स्थित वास्तु बिल्डिंग में लग्जरी फ्लैट खरीदा था। इस घर की कीमत सोलह करोड़ रुपए के आसपास बताई जाती है। रणबीर कपूर का पुश्तैनी घर कृष्णा राज बंगला भी है, जिसे रिकंस्ट्रक्ट करके एक बहुमंजिला इमारत में तब्दील किया जा रहा है। इस बिल्डिंग की पहली पांच मंजिलें कपूर परिवार के पास होंगी। इनके अलावा देश भर में रणबीर की कई रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज भी हैं।
Ranbir कई लग्जरी गाड़ियों के भी मालिक हैं। उनके पास सबसे महंगी car Mercedes Benz A M G sixty three है, जिसकी कीमत तीन करोड़ रुपए है। इसके अलावा रणबीर कपूर के पास दो दशमलव सत्तर करोड़ रुपए की ऑडी are eight, दो दशमलव ग्यारह करोड़ रुपए की रेंज रोवर वोग, एक दशमलव अट्ठावन करोड़ रुपए की ऑडी ए एट एल और एक दशमलव तैंतालीस करोड़ रुपए की रेंज रोवर स्पोर्ट्स जैसी कारें भी हैं। वहीं बात अगर मिसेस कपूर की नेटवर्थ की करें तो Alia की कुल नेटवर्थ डेढ़ सौ करोड़ रुपए से कुछ ज्यादा है। वो एक फिल्म के लिए पाँच से आठ करोड़ रुपए तक वसूलती हैं। वहीं Alia एक एड के लिए एक सौ दो करोड़ रुपए तक लेती हैं। Alia भी कई लग्जरी प्रॉपर्टीज की मालकिन है। साल दो हज़ार बीस में Alia भट्ट ने पाली हिल स्थित वास्तु बिल्डिंग में बत्तीस करोड़ रुपए का फ्लैट खरीदा था। Alia का एक घर जुहू में भी है। इस घर को Alia ने तेरह दशमलव ग्यारह करोड़ रुपए की कीमत में खरीदा था। इतना ही नहीं, उनका एक ड्रीम हाउस लंदन में भी है। Alia के पास मौजूद सबसे महंगी कार की बात करें तो वो रेंज रोवर वोग है, जो लगभग दो करोड़ रुपए की है। इसके अलावा उनके पास एक दशमलव अड़तीस करोड़ रुपए की B M W seven series, अस्सी लाख रुपए की ऑडी क्यू सेवन, साठ लाख रुपए की ऑडी ए सिक्स और पचास लाख रुपए की ऑडी क्यू फाइव जैसी महंगी कारें भी शामिल हैं। Bureau report, E twenty four.
Deepika Ranveer लौटा रहे हैं एक दूसरे पर प्यार, दूर रहकर भी हस्बैंड एंड वाइफ है एक दूसरे के पास। Deepika पादुकोण और रणवीर सिंह की जोड़ी को Bollywood की बेहतरीन जोड़ियों में गिना जाता है। लंबे वक्त तक एक दूसरे को डेट करने के बाद इस कपल ने साल दो हज़ार अठारह में शादी की थी। ऐसे में शादी के कुछ सालों बाद भी दोनों का प्यार Social Media पर आए दिन देखने को मिल ही जाता है। जहां Deepika वहां रणवीर। Social Media पर जब भी Deepika कोई पोस्ट शेयर करती हैं तो रणवीर खुद को कमेंट करने से नहीं रोक पाते हैं। वहीं रणवीर भी जब कुछ पोस्ट करते हैं तो Deepika भी खुद को अपने पति की तारीफ करने से नहीं रोक पाती हैं। अब देखिए ना, हाल ही में रणवीर सिंह ने एक पिक्चर पोस्ट की थी जिसमें उनका एयरपोर्ट लुक देखने को मिल रहा था। हमेशा की तरह फंकी लुक में मिस्टर सिंह काफी डैशिंग लग रहे थे, लेकिन उनको इंतजार था तो सिर्फ एक का, यानी कि मिसेस सिंह का। दरअसल रणवीर ने अपने इस पिक्चर को पोस्ट करते हुए कैप्शन में लिखा है, waiting for my wife to comment. फिर क्या था, Deepika ने रणवीर की इस ख्वाहिश को पूरा करते हुए पोस्ट पर कमेंट किया और लिखा, कम टू मी सूनेस्ट। और इसी के साथ उन्होंने एक हार्ट इमोजी भी शेयर की। Deepika रणवीर का रोमांस आए दिन देखने को मिलता है। दोनों की केमिस्ट्री आए दिन पब्लिकली देखने को मिल जाती है। वैसे फिलहाल Deepika यू एस में अपने काम के चलते बिजी हैं, वहीं रणवीर सिंह मुंबई में अपने फिल्म रॉकी और रानी के पोस्ट प्रोडक्शन वर्क में बिजी हैं। वैसे भी Deepika के लिए रणवीर का प्यार हमेशा लाइमलाइट में रहा है। Bureau report.
Finally वो इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई और बहुत जल्द टीटू अंबानी आपके नज़दीकी सिनेमा घरों में दिखने वाले हैं, जहां पे टीटू ये मैसेज देते हुए नज़र आएंगे कि जिस तरह पत्नियों का हक बनता है पति को पैसे पे, तो वैसे ही पति का भी हक बनता है बीवी के पैसों पे। और इस वक्त हमारे साथ है टीटू और मौसमी, यानी कि Deepika और तुषार। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है E twenty four पे।
Thank you, thank you Naveen, and thank you.
I should say कि एक बार फिर से स्वागत है।
Yes yes thank you.
<laughs>
और बहुत मज़ा आ रहा है कि आप फाइनली हम लोग ऐसे मिल रहे हैं और इंटरव्यू दे रहे हैं।
Right, how are you?
Very good यार, thank you so much and it's an exciting phase. अभी पिक्चर आने वाली है बहुत ही जल्द, तो अभी बस लोगों से बातचीत और कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है वही इसमें एक्साइटमेंट है, तो thank you.
And thank you, इतना अच्छे से आपने इंट्रोड्यूस किया फिल्म को और thank you.
Talking about the movie, uh, what interests you more? Don't say it's Rohit, but what interests you more to say yes for, for this project?
सी देखिए, रोहित का इसमें आता ही नहीं because मैं I am responsible towards my audience. तो uh, और मैं हूँ थोड़ी सी मूडी एंड थोड़ी सी चूज़ी, तो जब तक मुझे कोई चीज़ अट्रैक्ट नहीं करती uh, तब तक मैं वो नहीं करती हूँ, कर ही नहीं पाती हूँ, पता नहीं क्यों मैं अपने आप को नहीं मोल्ड कर पाती हूँ।
Hmm.
तो मुझे स्टोरी बहुत अच्छी लगी, स्क्रिप्ट बहुत अच्छी लगी और अब जो मेरे लिए काम था फिल्म के अंदर वो बहुत चैलेंजिंग लगा।
Right.
पढ़कर ऐसा नहीं लगा कि ये मैं कर सकती हूँ। तो एज एन एक्टर मुझे खुद को ये मजबूर हो गया कि क्या मैं ये कर पाऊँगी और इसको करके कहीं मैं रिस्क तो नहीं ले रही।
बिल्कुल सही। हम्म।
तो ये सवाल मेरे दिमाग में आए और uh, मुझे चैलेंज हुआ और फिर मैंने सोचा कि uh, नहीं, मुझे ये करना चाहिए।
हम्म।
और इसमें क्योंकि जब हम रिस्क लेते हैं लाइफ में तभी ग्रो करने का मौका होता है, तो that's why I am here in the film.
बिल्कुल सही।
And touch wood, ये सिर्फ मैंने हाँ कि ऐसा नहीं, सब ने मिलकर you know मुझे सपोर्ट किया और uh, uh, किसी ने कोई एप्रीहेंशन नहीं दिखाया, you know चाहे हमारे प्रोड्यूसर हों, वो they were also very welcoming.
hmm. Right.
In fact Tushar के साथ में मैं इतना परफॉर्म किया और कभी ऐसा नहीं लगा कि you know कि he knows कि हाँ रोहित और मैं इस तरह से, कभी नहीं। uh, तो टच वुड वो चीज़ें हो पाई।
How about you, Tushar?
I mean for me तो that one of the most important thing was the story. जब कहानी मैंने पढ़ी और जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो मुझे सबसे पहले तो लगा कि यार बहुत एक्साइटिंग है, कुछ कहानी कुछ नया इंटरेस्टिंग दे रही है।
बिल्कुल सही।
और as a character, you know, every actor wants to do roles which is on their shoulder and there is something more you can give. And at least in last couple of years, I've tried to do roles which are not stereotyping me, or at least an audience can start finding it different. And luckily with last two, three releases, people have seen me and trusted me and appreciated me in very different genres.
बिल्कुल सही।
So when this came my way, I was like, yeah, okay, Neev is bahut strong hai. Then, you know, the, the grounding, the foundation, the story is very strong, and the character has enough to do, the title character.
hmm. hmm.
So somehow everything came together. When I spoke to Rohit, I felt ki yaar ye sahi hai, because when he spoke, spoke about the vision, the way he's approached this film, You want to work with collaborators, you want to work with people who have interesting things to say. So I think everything came together very nicely, and uh, I'm very glad because the finally film ready है, मैंने देखी है, तो it has turned out way better than what I had in my mind even after that.
Right.
So I'm very glad it's coming out now, and now it's up to the people to <laughs> see it and help us out.
Trailer बहुत ही प- लोगों को बहुत पसंद आया। I was going to the comment section and people are really like तारीफ कर रहे थे। What was the best reaction you get it from your own ones, like आप दोनों?
ओवरवेलमिंग था, स्पेशली लोग, लड़कियां अपनी स्टोरी बता रही हैं you know, और इसमें सिर्फ लड़कियां नहीं हैं, काफ़ी you know mails भी हैं जो ऐसा कमेंट्स लिख रहे हैं you know कि उनको क्या क्या तकलीफ़ हुई है एंड they wanted, उन्होंने अपनी फैमिली की कैसे हेल्प करी शादी के बाद, और क्या क्या you know लोग अपनी आप बीती उसमें लिख रहे हैं कमेंट्स में, इतना ओपन हो के। That's why मैं भी, आपने देखा होगा मैंने भी कमेंट्स लाइक किया और रिप्लाई किया है। तो बहुत ऐसा लगा कि हाँ ये फिल्म बनाई गई है you know कि हम एक दूसरे से कनेक्ट कर पाएँ, अपनी बात शेयर कर पाएँ और आ, हम एक दूसरे आ, को एंटरटेन कर पाएँ, और वो चीज़ हो रही है you know, तो बहुत बहुत ओवरवेलमिंग है। और बस यही है कि सब लोग आएँ और टीटू अंबानी को थिएटर में आकर देखें, क्योंकि आज की डेट में ये सबसे बड़ा चैलेंज है लोगों को थिएटर तक लेकर आना।
बिल्कुल सही, बिल्कुल थिएटर तक तो लोग आएंगे because trailer बहुत ही पसंद आया है लोगों को। How about you, what you got as the best reaction from your own ones?
I think uh, अभी जैसे लोगों का response, I think very similar to what Deepika said कि अभी जिस मुझे इस बात की एक्साइटमेंट ज़्यादा है, tell you the other way to it, कि अभी जितना लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना, the film has a lot more to that. So अभी मुझे इस बात की एक्साइटमेंट है, अगर वो उनको ये बात इंटरेस्ट कर रही है तो I am very sure by the time if they come there will be so much more that they gonna get out of it कि वो एक्सपेक्टेशन से बाहर जाएगा, because trailer again just shows you the essence, but उसके अलावा जिसके अभी बहुत सारे डायलॉग्स नहीं देखे हैं लोगों ने और एक्टर्स का नहीं देखा है, रघुवीर जी, वीरेंद्र जी, समता जी, सपना सन, so somehow there's a lot more.
Right. हाँ।
So I'm more excited right now when people will see things that they have not expecting yet. Uh, how will that get?
hmm.
But I am hoping ki by the time the film gets released, there'll be like ten more times views on your trailer, and that will convert into a lot more viewership.
अच्छा Deepika, हम आपसे भी जानना चाहेंगे कि आपने अब तक बहुत एक ऐसे एक अहम किरदार निभाया था टेलीविज़न में जो लोगों के दिल के बहुत ज़्यादा करीब था। What next, like this is the journey starts for the Bollywood और समथिंग एल्स, अगर आप बताना चाहें तो।
I don't know actually, बस मैं तो चलती जा रही हूँ और ऑब्वियसली uh, चाहूँगी कि uh, इसको बहुत प्यार मिले और मेरे काम को uh, पूरी फिल्म के पूरी फिल्म को बहुत uh, जो है पसंद किया जाए, तो आने वाला सफ़र मेरा सुहाना होगा।
<laughs> Lastly Tushar, what you want to say to all the fans and viewers, because trailer बहुत ही पसंद आया लोगों को।
I just want to say the film is coming out on eighth. I really feel that uh, we need the support of people because uh, बहुत छोटी फिल्म है in terms of production size, in terms of the name, और uh, ये कहानी कोशिश है बहुत रियल करने की। The only thing I can say is the people जो लोग इसमें इन्वॉल्व है बहुत क्रेडिबल हैं। All the actors we know, we have seen their work, Singers, Rekha ji, Shalmali Abe, people we know they good at the job, and somehow कोशिश यही थी कि हम ऐसे लोगों को लाके एक फिल्म बनाएं जो कि जेन्युइन हो, authentic हो, जिनको लोग ट्रस्ट करते हैं। Then now we just hope that people will watch the trailer and songs that are out on YouTube, and that will pull them and support this film uh, by going to the theater. And we really need this, these kind of films really need that support. Uh, it's not a film that is projected everywhere with every banner, with every social media presence.
Right.
And so uh, it will really big boost for us who made this film, and it'll really help our life uh, and the film's life.
चलिए, thank you so much guys हमारे साथ बने रहने के लिए and all the best for the film. हम सबको इंतज़ार है आठ तारीख का।
Thank you thank you E twenty four.
<laughs> Thank you so much. Camera person Ananto के साथ Naveen Singh Bhardwaj, E twenty four Mumbai.